कृसित छित्र में जितना महत बीज का है उतना महत अन्ड किसी आदान सामगली का नहीं है यह हम देख रहे हैं कि यह धनिया को गमले में उगाया गया है और धनिया के पौधे हमारे यहां किचिन गार्डन में जश्ट लाई के स्रव ट्री के रूप में डवलप हुए हैं यह धनिया है और यह यहां से देखिए यह उचा यह तक गया है यह गया देखिए उचा ही देखिए ये धनिया है और ये धनिया का बीज है जो पंजिकृत विक्रिताओं से आप लें तो आपको बढ़िया किस्म का बीज प्राप्त होगा और इसी तरह से देखिए हम और देखें आगे चलके देखिए ये भी धनिया है देखिए ये इसका है जो नीचे का हिस्सा है ये फैला और ये देखिए कई पोधे हैं जो काफी ग्रोथ कर चुके हैं काफी डबलप हो गए हैं हम देख रहे हैं कि ये किचिन गारण में धनिया काफी ग्रोथ करके तयार हुगा है और एक देखिए ये भी काफी लंबा पोधा हमारे इसका धनिया को गया है देखिए ये बड़िया लह लहा रहा है हिल रहा है और नीचे के पत्ते अभी हमने तोड़ करके और उप्यों किये हुए हैं किचिन में तो इस तरीके से हमारे जो देखने वाले हैं साथी लोग हैं वो सभी इस तरह से किचिन गार्डन अपने छत पर लगाएं क्यारी में लगाएं यह देखिए पोदों का एक जुंड है और इसमें कितना ग्रोथ है यह काफ़ी उचाई तक धनिया के पोदे गए हैं एक बढ़ता जाए थैं कि इतनी उचाई तक हमारा दनिया के पर दा नहीं खरीद किया है एक दूसला हम और आगे चलते हैं तो देखते हैं कि हमारा बैगन का पोथा ह हम पूरे साल भर से बैगन खा रहा हैं हमने बिल्कुल नहीं खरीदे हैं अभी इसमें देखिए यह पौद्ध में साथ बैगन लगे हुए हैं यह देखिए देख रहे हैं इस तरीके से जो है और इसी तरह से देखिए यह कितने बढ़िया हमारे फूल है जो यहां फिर खिल रहे हैं और इसके साथ देखिए यह भी देखिए धनिया के पौधों का एक जुंड है जिसमें देखिए कितना गिरोज करके और जितने आगे बढ़ी होगे देखिए काफी उचाई तक गया है देखिए और अब इसमें अब फूल आने की स्थिती बनी है तो इनको देखकर हैं हमारे जो साथ ही लोग ज्यादा काम में ब्यस्त रहते हैं और यह कि मनुरण्यन मिलता है मैं डाक्टर बीपी सुत्रकार साइक संचाला क्रशी छतरपूर मद्ध प्रदेश